हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का UNIT 7 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम बात करेंगे लैटिन अमेरिका की। लैटिन अमेरिका के इस चैप्टर के अंदर में टोटल दो टॉपिक बनकर आते हैं। फर्स्ट टॉपिक हमारा रहता है माया सभ्यता का। सेकंड टॉपिक के अंदर में हम बात करते हैं इंका सभ्यता के बारे में। दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए आज की इस वीडियो के अंदर हम माया सभ्यता को क्लियर करने वाले हैं और हमारे इस वीडियो का पार्ट वन माया सभ्यता रहने वाला है। पार्ट टू के अंदर में हम इंका सभ्यता को डिटेल में कवर करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। माया सभ्यता का क्वेश्चन किस तरह का बनकर आता है एग्जाम में, अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो जो क्वेश्चंस होते हैं वो टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन बनकर आता है। दस नंबर का कि टिप्पणी लिखिए माया सभ्यता के ऊपर में, या फिर अगर मेन क्वेश्चन बनकर आता है बीस नंबर का, तो उसमें क्वेश्चन कुछ इस प्रकार के होते हैं कि माया सभ्यता की जो बस्ती है या जो शहर है उसकी विशेषताएं किस प्रकार की है, लोगों का जीवन व्यापन का आधार किस प्रकार का है, जो बस्तियों का निर्माण किस प्रकार से किया गया है, ठीक है, उसकी विशेषताएं किस प्रकार की हैं, ठीक है, शहरों का विकास किस प्रकार से हुआ। तो ये सारे क्वेश्चन यहाँ पे मेनली उनके बस्तियों और उनके साम्राज्यों से रिलेटेड ही आता है, उनके नगरीकरण व्यवस्था से रिलेटेड ही क्वेश्चन माया सभ्यता के अंदर में बनकर आता है। चलिए स्टार्ट करते हैं और डिटेल में सारे क्वेश्चन का आंसर भी लेते हैं और कवर करते हैं। माया सभ्यता की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कोई साम्राज्य के तौर पे विकसित नहीं हुआ, कोई राजनीतिक एकीकृत इकाई के तौर पे विकसित नहीं हुआ, बल्कि यहाँ पे देखा जाता है कि बिखरे हुए छोटे बड़े जो शहर थे, गांव थे, उनके एक सांस्कृतिक इकाई के तौर पे माया सभ्यता को विकसित किया गया। माया सभ्यता में जो शहर थे वो काफी ज्यादा विकसित माने गए। उन शहरों के अंदर में उत्सव केंद्र भी पाया जाता था, जो माया सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं के तौर पर जाना जाता है। अगर शहरों की बनावट देखोगे तो कुछ इस प्रकार से उसका निर्माण किया जाता था, जिसमें केंद्रीय उत्सव दरबार के चारों ओर विशाल चौकों का निर्माण किया जाता था। बीच में केंद्रीय उत्सव दरबार होता था। उत्सव दरबार क्या होता है, जहां पे किसी तरह का सेलिब्रेशन किया जाता हो और उसके चारों तरफ से चौक बनाए जाते थे। एक तरह से चौक क्या होता है, चौराहा, उसका निर्माण किया जाता था। उन चौकों के अंदर में जो शहर का बाजार लगाता था, लगता था। अगर आप कभी सीपी गए हो, कन्नाट प्लेस गए हो, ठीक है, वहाँ पे पालिका बाजार गए हो, तो देखोगे सीपी के अंदर में चौक जैसे बने हुए, चौराहे जैसे बने हुए, और उसके आसपास में भीड़ रहती है, बाजार लगते हैं, पुस्तक किताबें बिकती हैं और भी बहुत सारी मार्केट, कपड़ों के अलग अलग तरह के मार्केट लगते हैं। सेम एज इट इज आप कल्पना कर सकते हो कि माया सभ्यता में भी उस तरह से रहा होगा, जहां पे मेन बीच में उत्सव दरबार रहा रहते थे और उसके चारों ओर विशाल चौकों का निर्माण किया जाता था और उन चौकों के अंदर में जो शहर का बाजार होता था उसको लगाया जाता था, उसको स्थापित किया जाता था। अब यहाँ पे सबसे मेन चीज क्या है कि जितने भी जो मेन अधिकारी वर्ग था, चाहे आप सरदारों की बात करो, पुजारियों की बात करो, ठीक है, यहाँ पे शासकीय कर्मचारियों की बात करो, उनका जो घर होता था उत्सव केंद्र के समीप होता था। वहीं पे जो साधारण लोग हुआ करते थे उनका घर उत्सव केंद्र से अक्सर दूर पाया जाता था, ठीक है। तो ये माया सभ्यता के अंदर में कुछ विशेषताएं रहती हैं। उन शहरों के अंदर में चाक से लेकर विशाल जलाशय पाई जाती थी। अब चाक क्या होता है, तो जैसे एक तरह का यंत्र होता है जो पानी को पहुंचाता है, नदी से, तालाब से, कुएं से एक जगह से दूसरी जगह पानी पहुंचाने का जो काम करता है उसे हम चाक भी बोलते हैं, ठीक है। आप गूगल पे सर्च कर सर्च कर सकते हो चाक, यहाँ पे चौक आ जाएगा पर चाक देख सकते हो, छोटा सा यंत्र होता है पानी का जो एक नदी से निकालकर पानी दूसरी जगह पहुंचाता है, कुएं से निकालकर पानी दूसरी जगह पहुंचाता है, तो उसको चाक भी बोलते हैं। तो माया सभ्यता के अंदर में चाक से लेकर बड़ा विशाल जलाशय भी देखने के लिए मिल जाता है। जलाशय, नदी, तालाब जो भी कह लो आप, एक तरह से कुंड जहाँ पे पानी रखा जाता था, पानी का संग्रहण किया जाता था, वो चीजें। शहरों के अंदर में चौड़ी सड़कें मिल जाती हैं, क्रीड़ा प्रांगण मिल जाता है, मतलब एक तरह का स्टेडियम, खेल का मैदान मिल जाता है। स्मारकों का ढांचा भी बना हुआ हमें देखने के लिए मिल जाता है माया सभ्यता के अंदर में। ऊपरी बस्ती बस्तियों की अगर आप बात करोगे तो वहां पे कुआं भी पाया जाता था जिसे सिनोट्स के नाम से जाना जाता था। कुएं को क्या कहा जाता था? सिनोट्स कहा जाता था। इसको आपको याद रखना है। कुएं का उपयोग देखोगे, सिनोट्स का उपयोग देखोगे तो क्या होता था, रोजमर्रा की जरूरतों के लिए इसका उपयोग किया जाता था। माया सभ्यता के अंदर में चूना और गारा का टोडा मेहराब बनाया, मेहराब का प्रयोग किया जाता था। जो मेहराब बनाए जाते थे उसका चूना और डाडा का प्रयोग से मेहराब बनाया जाता था, चूना और गारा। अब चूना और गारा क्या होता था, एक तरह का मटेरियल है, ठीक है। चूना, गारा और टोडा जो मेहराब होते थे उसका उपयोग किया जाता था। मेहराब होता क्या है, एक तरह से छज्जा, ठीक है। अगर आप कभी राजस्थान जाओगे तो वहाँ पे जो किले हैं वहाँ के अंदर, वहाँ पे उन किलों के अंदर में मेहराब आपको देखने के लिए मिल जाएगा। छज्जा की जो आकृति है वो देखने के लिए मिलेगा और बहुत ही गजब की होती है मेहराब। अगर कभी आप राजस्थान जाओ तो आपको वो देखने के लिए मिलेगा। मैं कभी गया नहीं हूँ बट मैंने पढ़ा है, इमेजेस में देखा है, तो उसको मुझे आइडिया कि किस तरह का होता है, ठीक है। तो आप उसको भी सर्च कर सकते हो, मेहराब होता है कैसे, आपके माइंड में क्लियर रहेगा, इमेज क्लियर रहेगा, तो इन फ्यूचर आप कभी इसको लिख रहे हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि अच्छा ये चीज़ है छज्जा, ठीक है। तो मेहराब मतलब क्या, छज्जा। तो जो छज्जों का निर्माण किया जाता था बस्तियों के अंदर में, तो चूना, गारा, टोडा मेहराब का प्रयोग किया जाता था। टोडा मेहराब जो होता था उसका निर्माण के लिए पत्थरों के द्वारा किया जाता था, पत्थरों से, पत्थरों का इस्तेमाल करके मेहराब का निर्माण किया जाता था। टोडा मेहराब जो थे निर्माण के लिए एक के ऊपर एक पत्थर इस प्रकार से रखे जाते थे कि दो दीवार आपस में मिल जाती थी तथा मेहराबी छत का निर्माण हो जाता था। इस तरीके से मतलब एक के ऊपर में एक पत्थर इस तरह से रखा जाता था कि दो दीवार ना आपस में जुड़ जाएं, ठीक है। दीवार जुड़ने के बाद में दो दीवार इस तरह से जुड़ जाएं और वो पूरा तरह से छत, पूरा जो मेहराब का छत है वो उस तरह से बन जाए। इस तरीके से मेहराब का निर्माण किया जाता था। एक तरह से मान के चलो आप इस तरह से कुछ खिड़की नुमा हो गया आकार, और एक इधर पत्थर रखते गए, पत्थर रखते गए, और इधर भी पत्थर रखते गए, और धीरे से यहाँ पे सी टाइप में ऊपर में बेंड किए तो ये मेहराब बन जाता है। ये किसी रूम के बाहर का खिड़की का हिस्सा हो गया, छज्जे का हिस्सा हो गया, और ये मेहराब ऊपर का जो छत बना ये मेहराब कहलाया। पूरा जो यहाँ का आकृति है वो मेहराब बन जाता है। इस प्रकार मेहराब का निर्माण पत्थरों के वजन और संतुलन का भी ख्याल रखा जाता था। ऐसा नहीं था कि सिर्फ पत्थर रख दिया कोई सा भी, मेन बराबर संतुलन के आकार का सेम आकार के पत्थरों का उपयोग किया जाता था। अगर मान लो सेम आकार के पत्थरों का उपयोग ना करें, कोई छोटा बड़ा यूज करें, तो एक तरफ से बढ़ गया ज्यादा, एक तरफ से छोटा रह गया, तो ये भी चीज रहती थी। या फिर एक तरफ पे ज्यादा वजन पड़ रहा है, एक के पे कम वजन पड़ रहा है, तो जिसके कारण से भी छत के ऊपर में या जो भी जो स्ट्रक्चर था उसके ऊपर में ज्यादा लोड पड़ सकता था, तो उसका भी विशेष ध्यान रखा जाता था कि संतुलन किस प्रकार से पत्थरों से बनाया जा सकता है। माया बस्तियों के अंदर में जो भवन के आकार हुआ करते थे और प्रकार, उसकी सुंदरता का व्यापक ख्याल रखा जाता था। भवनों के निर्माण करते समय सुंदरता के ऊपर में विशेष ध्यान रखा जाता था।
यहाँ के भवन की नक्काशी के द्वारा सजाया जाता था। जो नक्काशी होती थी अलग तरह से कल, जो दीवारों के ऊपर में कलाकारियाँ की जाती थी, नक्काशी की जाती थी, उसके थ्रू शिल्पकृतियों के थ्रू वहाँ पे सजाया जाता था। माया बस्तियों द्वारा विशाल पिरामिड का भी निर्माण किया गया है। इसका यहाँ पे कई बार साक्ष्य मिलता है कि जो माया बस्तियों का जो आर्किटेक्ट है, किस प्रकार से निर्माण किया गया, किस प्रकार से माया बस्तियाँ विकसित हुई, जो वहाँ के शहरों की विशेषताएं किस प्रकार की, उससे ये भी अंदाजा लगाया जाता है कि इनके द्वारा पिरामिड का भी निर्माण किया गया है। ठीक है, अगर आप यहाँ के गाँव की बात करो तो सबसे पुराना जो शहर था थुआ का सास्टन करके यहाँ पे सबसे पुराना शहर माना जाता है माया सभ्यता का। ठीक है, जो ये सबसे पुराना शहर था माया सभ्यता का। इस शहर में माया सभ्यता की सारी विशेषताएं मौजूद थी। यहाँ के मंदिर जो थे पिरामिड के समान थे। इनकी जो सी इनमें उसमें जो चौड़ी सीढ़ियाँ पाई जाती थी, जिन्हें गचकारी नकाब से सजाया जाता था। जो माया गचकारी नकाब क्या होता है, तो गचकारी नकाब एक तरह का जो सजाने का तरीका, ठीक है, कि किस तरीके से हम सजा सकते हैं, किस तरह से कलाकारी उस पर कर सकते हैं, तो गचकारी नकाब उसे कहा जाता था। मंदिर परिसर में जो पत्थर हुआ करते थे, पत्थर एक चबूतरा का बना हुआ था जिसमें लकड़ी का एक घर बना हुआ था। ठीक है, यहाँ एक तरह की तीन मंदिर का निर्माण किया गया था। ठीक है, उन मंदिरों की सीढ़ियाँ जो होती थी एवं छत कलाकृत किया जाता था, अलंकृत किया जाता था। अलंकृत मतलब सजाया हुआ रहता था, जो छत और सीढ़ियाँ होती थी उसको सजाया जाता था। मंदिरों में गचकारी मुखौटे का मुखेटों पर जिन देवताओं के चित्र बने थे उनमें शासकीय लोग, सरदार लोग और पूर्वज मानते थे। जैसे जिनके भी फोटोज और इमेज जो गचकारी दीवारों पे बनाए जाते थे, मुखेटों पे बनाए जाते थे और देवी देवताओं के लिए जो चित्र बनाए जाते थे उसके अंदर में लोग मानते थे कि हमारे पूर्व सरदार रहे होंगे, पुराने सरदार रहे होंगे या हमारे पूर्वज रहे होंगे, ये मानकर चलते थे। उसमें ऐसा प्रतीत होता था कि देवी देवताओं और शासक के मध्य एक खास संबंध का निर्माण किया जा चुका है, ये माना जाता था। ठीक है, जो भी मंदिर निर्माण किया गया या जो भी उसके अंदर में आर्किटेक्ट बनाया जाता था या जो भी व्यवस्था थी उसके थ्रू ये लगता था कि ये आपस में एक रिलेशन स्टैब्लिश करते हैं, इसका यहाँ पे साक्ष्य मिलता है। माया सभ्यता के अंदर में जो बस्तियां थी वहां पे शासकों एवं सरदारों की भव्य इमारतें भी बनाई जाती थी। ठीक है, पूर्व जो अगर आप बात करोगे कि साधारण जो लोग थे, सर्वसाधारण जो लोग थे उनके लिए साधारण एवं देसी घरों का निर्माण किया जाता था। बस्ती जो सरदार थे और जो शासक लोग थे उनके लिए भव्य इमारतें बनाई जाती थी, जबकि जो साधारण लोगों के लिए देसी घरों का निर्माण किया जाता था। साधारण में रहने वाले जो घर बनते थे, घरों का निर्माण को ना कहा जाता था, ना, ठीक है, यहाँ पे ना कहा जाता था, घरों को ना कहा जाता था। जिनके घरों की दीवार लकड़ी की बनी होती थी और छत पर ताड़ के पत्तों के द्वारा बनाई जाती थी। ताड़ के जो पत्ते होते थे ना, उसके द्वारा छतों का निर्माण किया जाता था। बस्तियों में चौड़ी सड़कें सड़कें होती थी। उन चौड़ी सड़कों का स्केब या फिर स्केबोआन कहा जाता था। स्केब या फिर स्कोबोआन के नाम से चौड़ी सड़कों को जाना जाता था। ठीक है, ये चौड़ी सड़कें जो थी माया सभ्यता की विभिन्न शहरों और गांवों को एक दूसरे से जोड़ती थी। ये दुर्गम स्थानों पर से गुजरती थी। ये जंगलों एवं दलदलों से भी होकर गुजरती थी। कुछ सड़कों का निर्माण पत्थरों को काटकर भी किया जाता था। सड़कों सड़कों तो को शहरों एवं गांवों को एक दूसरे से जोड़ने के लिए इसका निर्माण किया गया था। मेनली क्या था कि जैसे देखोगे किसी भी देश को विकसित होने में सबसे मेन चीज़ उसका क्या काम करता है, तो जो उसका इंफ्रास्ट्रक्चर है वो मेन वर्क करता है, जो उसका ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो मेन वर्क करता है। तो माया सभ्यता के अंदर में साथ साथ तो पहले तो बस्तियों का निर्माण किया गया, जो मेन शहर थे उनका निर्माण किया गया। उसके लिए क्या ध्यान रखा गया कि किस तरह से उत्सव केंद्र बनाए जा रहे हैं, उत्सव केंद्र के आसपास में किस प्रकार से बाजार स्थापित किया जा रहा है। और मेन चीज, अगर मान लो आपने शहर का निर्माण कर दिया, वहां पे उत्सव केंद्र बना दिया, बाजार बना दिया, तो शहर को, शहर में लोग भी तो आने चाहिए ना खरीदारी करने के लिए। कौन से लोग आएंगे, तो गांव के लोग आएंगे, बाहर के लोग आएंगे। तो उसके लिए क्या किया जाता था, सड़कों का निर्माण किया जाता था, सड़कों को गांव तक पहुंचाया जाता था। और गांव के भी जो सड़कें होती थी वो चौड़ी आकार की होती थी और एक जगह से दूसरी जगह एक दूसरे को कनेक्ट करती थी। ठीक है, जो शहर से गांव और गांव को शहर से कनेक्ट करने का कार्य सड़कों द्वारा किया जाता था। इनका मेन क्या होता था, आर्थिक निर्माण उद्देश्य, जो मतलब आर्थिक निर्माण, जो सड़कों का निर्माण का मेन पर्पस क्या होता था कि आर्थिक पूर्ति हो सके, आर्थिक निर्माण की पूर्ति हो सके। अब सड़क सही रहेगा तो कोई भी व्यक्ति आ सकता है, बाजार के अंदर में शॉपिंग कर सकता है, खरीदारी कर सकता है, अलग अलग के कार्य कर सकते हैं, कार्यकलाप और प्रशासनिक कार्य संपन्न करने में परेशानी ना हो, इसके लिए भी सड़कों का विशेष ध्यान रखा जाता था। ये शहरी केंद्र को जोड़ने के साथ साथ में जो अंदरूनी क्षेत्र थे उसको भी जोड़ती थी, अंदर के क्षेत्रों को भी वो विकसित करने में सहायता करती थी। माया सभ्यता की जो बस्तियां थी वो भी काफी विकसित और अव्यवस्था में थी, ये माना जाता है। विकसित तो उतना ज्यादा काफी विकसित तो थी, पर अव्यवस्था के अव्यवस्था के अंदर में तो उतनी ज्यादा प्रॉपर तरीके से अरेंज नहीं थी, ये भी देखा जाता है। यहाँ की सड़कें तो विशाल जाल था, सड़कों का विशाल जाल था और विभिन्न बस्तियों के अंदर में आपस में जोड़ती थी, हर बस्ती एक दूसरे सड़क से जुड़ी हुई मिलती थी। माया सभ्यता के अंदर में निर्मित जो भवन थे या शिल्प नक्काशी के अंदर में सुंदर नमूना देखने के लिए मिल जाता है। हमें अलग अलग तरीके से वहाँ पे नक्काशी किया जाता था, शिल्पकारी किया जाता था भवनों के निर्माण के लिए। मायावासी जो बस्ती जो लोग थे, मायावासी जो लोग थे, उसमें आपसी संपर्क के लिए उन्हें काफी उन्नत अवस्था में देखा जाता है। ठीक है, लोग लोगों के बीच में जो आपसी संपर्क भी काफी उन्नत विकसित मानी जाती है। ठीक है, यहाँ की बात करोगे, यहाँ की बस्तियों की एक प्रमुख विशेषता ये भी रही कि चूना, गारा, टोडा, मेहराब का प्रयोग किया जाता था। बस्तियों में केंद्र, बस्तियों के जो केंद्र थे वहां पे मंदिर और उत्सव स्थलों का निर्माण किया जाता था। मंदिरों के विकास पर माया सभ्यता में काफी ध्यान दिया जाता था। ठीक है, मंदिरों की छतों और दीवारों को अलंकृत किया जाता था। मेनली अगर आप पूरे टॉपिक के अंदर में देखोगे तो किस प्रकार से माया बस्तियों के शहर थे, ठीक है, गांव किस प्रकार का था, शहर किस प्रकार का था, शहरों का निर्माण किस प्रकार से किया गया, रोड को किस तरह से कनेक्ट किया गया, पर्पस क्या था रोड को कनेक्ट करने का, लोगों की डिपेंडेंसी किस प्रकार की थी रोडों के ऊपर में, सड़कों के ऊपर में, इसके बारे में यहाँ पे हमने बात किया। ये हमारा पहला टॉपिक जो है, चैप्टर है, वो हमारा खत्म होता है। यहाँ पे पहला टॉपिक खत्म हो जाता है। सेकंड टॉपिक के अंदर हम बात करेंगे इंका सभ्यता के बारे में।
इंका सभ्यता का भी अगर क्वेश्चन आप देखोगे तो सेम ही सिमिलर क्वेश्चन बनकर आता है, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है कि तुम इंका सभ्यता है क्या, या फिर आपका मेन क्वेश्चन की अगर बात करोगे तो यहाँ पे लोगों का जीवन व्यापन का आधार किस प्रकार का था, ये क्वेश्चन बनकर आता है जो हम नेक्स्ट पार्ट के अंदर में कवर करने वाले हैं डिटेल से। यहाँ पर, पर मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी व्यूअर्स से, सभी स्टूडेंट से कि हमारे दोनों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, The E Nub और NubInfo दोनों को सब्सक्राइब करें, आपको टाइम टू टाइम वहाँ पे अपडेट मिलता रहेगा, ठीक है। The E Nub के ऊपर में जो भी आपका सिलेबस उसको मैं कोशिश करूंगा कि टाइम से पहले कवर करवा पाऊँ, और NubInfo पे जो भी आपके कॉलेज से रिलेटेड अपडेट है, आपके असाइनमेंट से रिलेटेड अपडेट है, एग्जाम से रिलेटेड अपडेट है, वहाँ पे टाइम टू टाइम आता रहता है, तो उसको भी जरूर सब्सक्राइब कर ले, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है इन फ्यूचर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.